सो हेलो दोस्तों, मैं शुभम आप सभी का एक बार फिर से अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। सो, दोस्तों I hope आप लोग अच्छे से Typing practice कर रहे होंगे और अपनी टाइपिंग को इम्प्रूव करने के लिए काफ़ी प्रैक्टिस कर रहे होंगे। तो उसी आपको हेल्प करने के लिए आज मैं आपको बहुत ही बड़ी चीज़ बताने वाला हूं कि CRPF HCM में टाइपिंग कैसे होती है। जैसे आपने वीडियो का थंबनेल देखकर आपने इस वीडियो को क्लिक किया है तो इस वीडियो के माध्यम से आपको बहुत ही मतलब इम्प्रूव आपकी टाइपिंग होगी और बहुत ही बड़ी आपको नॉलेज मिलने वाली है। तो आप वीडियो को लास्ट तक जरूर बने रहें और अगर आप में से चैनल पर कोई नया हो तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दें ऐसे ही वीडियो का इन्फॉर्मेटिव बने। दोस्तों ये नॉलेज आप कोई नहीं देगा, क्योंकि जब मैं टाइपिंग करता था दोस्तों तो मैंने ये इसी प्रकार से टाइपिंग की थी, इसी प्रकार से इस वेबसाइट के माध्यम से टाइपिंग मैंने बहुत ही इम्प्रूव की थी। और Same दोस्तों 95% इसी प्रकार से CRPF HCM में टाइपिंग हुआ। जो टाइपिंग बाबा होगा आपने नाम भी सुना होगा, लेकिन उसका प्रोसेस क्या होता है, उसमें CRPF HCM का क्या रोल है टाइप Software में, उन सब बातों पर डिस्कस करेंगे दोस्तों। और दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना और दोस्तों के साथ जरूर शेयर कर देना। सो दोस्तों बिना टाइम गंवाए हुए चलिए मैं आज आपको लाइव दिखाता हूँ और पूरा फुल प्रोसेस के साथ दिखाता हूँ कि आपको CRPF HCM में कैसे टाइपिंग करनी है, कैसा Software होता है, पूरा डिटेल बाय डिटेल मैं टाइपिंग करके भी बताऊंगा एक मिनट का टाइम करके कि आपको वहाँ पे एरर कैसे काउंट होती है और Same टू Same ऐसा ही आपको CRPF HCM के जो Software होता है ऐसे ही काउंट होता है। तो दोस्तों चलिए बिना देरी किए हुए लेके चलता हूँ मैं अपने आपको लैपटॉप में। तो आप चलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर बने, थोड़ा वीडियो लंबी हो सकती है लेकिन इस वीडियो के माध्यम से जो आप सीखेंगे ना वो आप कोई नहीं सिखाएगा। सो आप वीडियो को लास्ट तक जरूर बने रहें दोस्तों और वीडियो को लाइक जरूर कर दें। सो चलिए चलते हैं अपने लैपटॉप में, तो आप वीडियो को लास्ट तक जरूर बने रहें।
सो दोस्तों सबसे पहले आपको अपने लैपटॉप में या कि अगर आप मोबाइल का यूज़ करते हैं तब भी आप इस वेबसाइट में आप दोस्तों क्या कर सकते हैं, टाइपिंग कर सकते हैं। तो सबसे पहले आप जो दोस्तों है तो गूगल क्रोम आपको एक ब्राउज़र ओपन करना है। आप अपने मोबाइल के द्वारा भी इस वेबसाइट यानी टाइपिंग बाबा के द्वारा दोस्तों आप कर सकते हैं, जो कि आपकी CRPF HCM की टाइपिंग जैसे ही 95% मिलता जुलता जो टाइपिंग है दोस्तों। तो इस वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखिए, वीडियो को स्किप नहीं करिएगा। मैं पूरा प्रोसेस बताऊंगा कैसे एरर आपको काउंट करना है, इसमें आपको पूरा एरर अपने आप काउंट होके आ जाएगा। तो कैसे टाइपिंग करना है, मैटर कैसे करना है, तो पूरा प्रोसेस सीखेंगे दोस्तों स्टेप बाय स्टेप। तो आप वीडियो पर लास्ट तक जरूर बने रहें। तो जैसे आप गूगल क्रोम ओपन किए तो आपको क्या करना है कि आपको सर्च करना है सर्च बार में टाइपिंग बाबा। तो टाइपिंग बाबा वेबसाइट ओपन करना है दोस्तों। ये वेबसाइट तो बहुत लोगों को पता होती है दोस्तों, बट इसमें जैसे CRPF HCM का जो टाइपिंग होता है उसके बारे में बहुत कम लोगों को नॉलेज होता है। तो वही मैं आप लोग के साथ शेयर कर रहा हूँ दोस्तों। तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करना।
सो, सबसे पहले अगर आप इंग्लिश टाइपिंग करते हैं या कि हिंदी टाइपिंग करते हैं, दोनों में आप इसका यूज कर सकते हो। तो मैं आपको बताता हूँ इंग्लिश टाइपिंग। तो आपको इंग्लिश टाइपिंग वाले में क्या करना है दोस्तों, क्लिक करना है। इस प्रकार का आपका ओपन हो जाएगा दोस्तों। यहाँ आप अपना नाम लिख सकते हो और यहाँ दोस्तों आप टाइम सेट कर सकते हो। जैसे कि CRPF HCM में 10 मिनट का टाइपिंग होगा, तो जब भी आप इस वेबसाइट में दोस्तों टाइपिंग करें तो आप 10 मिनट का ही टाइम लगा के करें, है ना। तो ये हो गया दोस्तों, टाइम की बात हो गई। फिर यहाँ पर सेलेक्ट पैराग्राफ, दो प्रकार के पैराग्राफ यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हो दोस्तों। एक है डिफ़ॉल्ट और एक है दोस्तों कस्टम। डिफ़ॉल्ट मतलब होता है दोस्तों जो इसमें पैराग्राफ दिए गए हैं, है ना, जितने भी पैराग्राफ दिए हैं इसको सेलेक्ट करके आप क्या है टाइपिंग कर सकते हो। और दूसरा जो बात करता हूँ दोस्तों, आपका कस्टम दिया गया है। कस्टम मीन्स आप कोई भी पैराग्राफ एक अपलोड कर सकते हो दोस्तों। अब अब मैं आपको बताता हूँ कि आपको पैराग्राफ अपलोड कैसे करना है। तो आप जैसे कि आपके ये अपलोड टेक्स्ट पर जाओगे और यहाँ पर जो आपने जैसे कि मान लो मैं आपको सपोज बताता हूँ, जैसे कि आपने अपने पीसी में कोई पैराग्राफ है, आपके पीसी में वो पैराग्राफ दोस्तों अगर है, मान लो कोई भी पीडीएफ है अगर आपको, और उसको आप वहाँ अपलोड करना चाहते हो, तो इसको क्या करना है दोस्तों, आपको क्या करना है, यहाँ से क्या करना है, कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद क्या है दोस्तों, उसमें अपलोड टेक्स्ट में जाके क्या कर देना है, पेस्ट कर देना है। तो ये पैराग्राफ आ गया दोस्तों। सपोज आपने वो पीडीएफ निकलवाई है उसकी प्रिंट आउट, और वो पैराग्राफ आपकी पीसी में आपने अपलोड कर दिया, और उस पैराग्राफ को आप एक्स वाई जेड के लिए कुछ भी नाम दे सकते हो। फिर यहाँ से आप क्या कर देंगे, अपलोड कर देंगे दोस्तों। तो ये आपका सक्सेसफुली अपलोड हो गया होगा दोस्तों। जैसा कि मैं आप, आपको दिखाता हूँ, एक मिनट दोस्तों। यहाँ पर जाओगे कस्टम में, जैसे मैंने कस्टम में क्लिक किया तो आपका पैराग्राफ यहाँ पर दोस्तों क्या होगा, अपलोड हो गया होगा। जैसे कि मैं जब टाइपिंग करता था दोस्तों, तो मैं देख बहुत सारे पैराग्राफ जो है तो अपलोड किया था, तो वही आपको ये दिखाई दे रहे होंगे। और जो अभी मैंने रिसेंट में अपलोड किया है दोस्तों, एक मिनट, ये दोस्तों सबसे ऊपर दिख रहा है ना एफ एफ, आपको दिखाई दे रहा होगा एफ एस डी एफ है ना। जैसे ही आप इसमें क्लिक करोगे तो आपको जो है तो ये पैराग्राफ दिखाई दे देगा। जैसे स्टार्ट एग्जाम में करोगे तो वो जो पैराग्राफ हमने किया था, तो पैराग्राफ दोस्तों आ चुका है। ये दोस्तों ग्लोबल वार्मिंग हो गया, एक मिनट दोस्तों, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना, आपको बहुत ही फ़ायदा होगा। जैसे मैंने कस्टम में गया और ये F F S D F वाला आपका दोस्तों पैराग्राफ सेलेक्ट हो गया है, और फिर ऐसे स्टार्ट एग्जाम मोड में करेंगे तो ये आपका पैराग्राफ दोस्तों आ गया है। अब दोस्तों जो मैं आपको सजेस्ट करूंगा वो क्या करूंगा, कि आप दोस्तों अगर आपके पास पैराग्राफ है तो ठीक है, वो निकलवा सकते हो, ऐसे प्रिंट कर सकते हो। दोस्तों सबसे इजी ये है कि इसमें आपको जो पैराग्राफ दिया गया है ना, रैंडम वर्ड्स, जो रैंडम वर्ड्स वाले हैं, आपको अपलोड करने की भी ज़रूरत नहीं है ना। आपको ये मतलब पहले पैराग्राफ लाओ फिर उसको टेक्स्ट कॉपी करो, टेक्स्ट करो, ये करने की ज़रूरत नहीं दोस्तों। आप सीधे जितने भी टाइपिंग बाबा में पैराग्राफ है ना, इनको सबको आपको क्या करना है, प्रिंट निकलवा लेना है। अगर प्रिंट आप नहीं निकलवा सकते तो मैं आपको पीडीएफ दे दूंगा, क्योंकि जब मैंने टाइपिंग की थी दोस्तों तो मैंने पूरे प्रिंट आउट इसके निकलवा के रखे हैं। जैसे कि ये आपका दिखाई दे रहा होगा पैराग्राफ, ये भी इसी का है, जैसे फॉर गॉड्स लिखा है ना, for God's sake don't get married, तो मैं क्या कर देता था, निकलवा के इनकी हेडिंग ऊपर लिख देता था। अब मैं आपको एक मिनट करके दिखाऊंगा भी टाइपिंग आपको कैसे करना है, बाकी मैं और प्रोसेस बता देता हूँ। इतना करने के बाद I hope आप लोग को समझ में आ गया होगा। फिर आपको क्या कर देना है कि यहाँ पर जो सेट लिमिट वर्ड्स है इसको आपको डिसेबल कर देना है। बैक स्पेस जैसा कि नहीं रहेगा तो आपको डिसेबल कर देना है, तो बैक स्पेस नहीं यूज करना है। और हाई स्क्रॉल जो highlight and auto scroll bar है इसको भी डिसेबल कर देना है। ये सब चीज़ करने के बाद आपको पैराग्राफ सेलेक्ट करना है दोस्तों, है ना। जैसा कि मैं आपको एग्जांपल के तौर पर बता रहा हूँ, आपको टाइपिंग करके बताऊंगा दोस्तों। जैसे कि मैंने एक पैराग्राफ सेट कर दिया डिफॉल्ट वाला, जो कि मेरे पास अभी करंट में है, और भी पैराग्राफ जो है तो दोस्तों है मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा, तो आप टेलीग्राम चैनल से जरूर जुड़ें, वहाँ पर आपको मिल जाएगी इनकी पीडीएफ। तो मैं अभी एक फिलहाल आपको समझाने के लिए एक मिनट का टाइम सेट करता हूँ। मैंने बैक स्पेस वगैरह पूरा डिसेबल कर दिया है और मैं रैंडम वर्ड्स में जाता हूँ। जैसा कि मेरे पास ये पैराग्राफ है दोस्तों, आपको दिख रहा होगा for God's sake don't get marriage. तो मैं इसको ढूंढता हूँ कि मैंने ये पैराग्राफ कहाँ कौन सा वाला है, तो और नीचे आता हूँ दोस्तों। मैंने पूरे पैराग्राफ निकलवाया था दोस्तों। मैंने बहुत मतलब क्या ही बताएं, जब मैं टाइपिंग करता था दोस्तों तो लगभग पूरे मतलब ये स्ट्रेटजी आपको ये कोई नहीं बताएगा दोस्तों, है ना। Same 95% C R P F S C M का ऐसा ही Software होता है दोस्तों, ये आपको कोई नहीं बताएगा दोस्तों, है ना। तो जैसे मैंने ये सेलेक्ट कर लिया, ठीक है दोस्तों, आपको 10 मिनट लगा के करना है, मैं तो आपको एग्जाम्पल के तौर पर बता रहा हूँ। फिर आपको पूरे ये पूरी चीज़ें डिसेबल कर देनी है। और फिर यहाँ पर लिखा है कि आप प्रैक्टिस मोड पर करते हो कि एग्जाम मोड मोड पर, तो आपको स्टार्ट इन एग्जाम मोड पर करना है। इस मोड पर करने के बाद जैसे कि सीआरपीएफ में दो-, दोस्तों क्या रहेगा कि आपको ये पैराग्राफ दिखेगा नहीं, है ना, आपको सिर्फ ये पीडीएफ दी जाएगी और आपको क्या करना है उसी को टाइप करना है। तो दोस्तों आपको क्या करना है कि ये इसको आपको सीधे क्या करना है कि इससे कोई मतलब नहीं करना है, इसको ऊपर कर देना है। हमको ऊपर वाली चीज़ नहीं दिखनी चाहिए, हमको सिर्फ पैराग्राफ दिखना है दोस्तों, है ना। तो आपको इसको क्या कर देना है, ऊपर कर देना है। और फिर यहाँ पर स्टार्ट टाइपिंग here, यहाँ से आपको टाइपिंग करना है। तो मैं आपको टाइपिंग करके दिखाता हूँ दोस्तों, तो आप वीडियो पर लास्ट तक जरूर बने रहें।
सो दोस्तों, मैंने ये पैराग्राफ ले लिया है जैसा आपको दिखाई दे रहा है, और मैंने आप पूरा बैक स्पेस वगैरह कर दिया है, डिसेबल कर दिया है। तो दोस्तों, मैं बहुत दिन बाद टाइपिंग कर रहा हूँ, तो थोड़ा नर्वस फील हो रहा है, क्योंकि जब से मेरा एग्जाम हो गया तो मैं टाइपिंग वगैरह बंद कर दिया हूँ। तो अभी देखते हैं कितनी अपन की स्पीड आती है। तो आपको क्या कर देना है, सब बैक स्पेस वगैरह कर देना है, फिर कैप्स लॉक वगैरह एक बार चेक कर लेना है कि हमारा कैप्स लॉक वगैरह ऑन तो नहीं है, फिर आपको टाइपिंग स्टार्ट कर देनी है, है ना दोस्तों। तो अपन टाइपिंग करते हैं दोस्तों, एक मिनट, जैसे कि लिखते हैं दोस्तों। सो, दोस्तों, जैसा कि आपको दिख रहा होगा कि मैंने टाइपिंग कर दी दोस्तों। यहाँ पर आपको मैं दिखाता हूँ दोस्तों, मैं जल्दी जल्दी में टाइपिंग किया हूँ तो दोस्तों कुछ वर्ड ज़्यादा गलत हो गए हैं, आपको ऐसे नहीं करना है। अब मैं आपको प्रोसेस समझा रहा हूँ कि आपको अब चेक कैसे करना है दोस्तों, है ना। तो चलिए देखते हैं। सो, जैसे कि मैंने एक मिनट टाइपिंग किया दोस्तों, तो मेरी क्या हो गई, छह गलती हो गई, है ना। मैं आपको एग्जाम्पल के तौर पर बता रहा हूँ। तो यहाँ पर क्या हो गई कि आपकी बयालीस की स्पीड आई, आपने टोटल वर्ड दिखा फोर्टी नाइन, आपकी छह गलती हो गई। सो दोस्तों, आपको ये चेक नहीं करना है ना, आपको क्या करना है कि नीचे जाना है, नीचे जाना है, जैसे कि आपकी पाँच परसेंट गलती माफ़ है C R P F H C M में, ठीक है दोस्तों। सो ये होता है दोस्तों सी आर पी एफ का टाइपिंग, है ना। आपको मैं समझाने के लिए बता रहा हूँ दोस्तों, रियल में मैं करता तो इतनी स्पीड ना आती, मैं आपको समझाने के लिए गलती भी किया हूँ ताकि आपको पूरी तरह से समझ में आ जाए कि ये होता है सी आर पी एफ की टाइपिंग। क्यों बच्चे चढ़ते हैं आपको समझ में आएगा। सेम दोस्तों यही कंडीशन होती है उसके Software में, है ना। जैसे ऊपर आपको दिखेगा कि मेरी स्पीड कितनी दिखा रही है यहाँ पर ऊपर 42 की स्पीड, है ना, और मैंने छह गलती की है, लेकिन पाँच परसेंट ही गलती आपकी माफ होती है। तो आपने जितना वर्ड लिखा होगा ना, जैसे कि मैंने कितने वर्ड लिखा था, 49 वर्ड, है ना, 49 वर्ड लिखा है, तो मेरी कितनी मिस्टेक आपकी जो है तो टोटल मिस्टेक कितनी हो गई दोस्तों, फोर हो गई।
है ना? तो आपकी जो है तो फाइव परसेंट इस वाले में दोस्तों, इस वाले में देखिए फाइव परसेंट मिस्टेक वाले में मैंने ग्रॉस स्पीड तो फोर्टी एट आई बट तो एक्यूरेसी कितनी आ गई? फिफ्टी एट की आ गई। दोस्तों मेरी जो है तो आ, कितने वर्ड माफ थे? इग्नोरेबल थे दोस्तों दो वर्ड्स, और मैंने कितने वर्ड कर दिए? चार वर्ड गलती कर दिए। दो ही माफ थे दोस्तों, मैंने चार कर दिए तो कितने हो गए? दस दूना बीस, यानी बीस वर्ड सीधे मेरे माइनस हो गए। तो बीस वर्ड माइनस हो गए तो कितनी माइनस हो गए दोस्तों? ट्वेंटी एट ही स्पीड आई, आनी चाहिए फोर्टी एट। तो इस प्रकार का एरर परसेंटेज आपका दोस्तों काउंट होता है। I hope आप लोग को समझ में आ गया होगा दोस्तों। और दोस्तों ये तो इसमें हाफ मिस्टेक माफ होती है, वहाँ पर फुल मिस्टेक माफ होगी। सो दोस्तों आपको क्या करना है कि अब मैं आपको बता दे रहा हूँ कि आपको अगर 10 मिनट में आप टाइप कर रहे हैं और अगर आप यहाँ पे, यहाँ पर दोस्तों अगर 10 से 12 यानी 15 के अंदर ही गलती कर रहे हैं और आपकी स्पीड लगभग अड़तीस चालीस आ रही है और 15 गलती कर रहे हैं तो आपका सिलेक्शन 100% है दोस्तों। यही आपको इसी प्रकार से आपको टेस्ट देना है, इसी इसी प्रकार से जैसे मैंने बताया है, आपको समझ में आ गया होगा कि कैसे गलती माफ होती है, है ना। तो आपको क्या करना है, ये आपको ऊपर वाला नहीं देखना है दोस्तों, जो सबसे ऊपर आएगा कि ये आपका देखोगे 42 हमारी स्पीड आ गई, आपको खुशी हो जाना है, ये नहीं देखना दोस्तों, सबसे नीचे आना है। जैसे कि टोटल एरर कितने हो गए दोस्तों, 6। स्पीड तो नीचे देखना है लेकिन एरर आपको यहाँ देखना है। जैसे कि एरर कितनी हो गई, 6, और एरर यहाँ पर हमने कितना दिखा रहा है, यहाँ पर 4 ही दिखा रहा है क्योंकि इसमें हाफ मिस्टेक काउंट होता है। अगर एरर आपका वहां से काउंट करना है ऊपर वाले से और स्पीड यहाँ से करना है। सो इसी प्रकार आपको दोस्तों टाइपिंग करना है। इसी प्रकार से सीआरपीएफ में टाइपिंग होती है। अगर यहाँ पर आपका जो है तो स्पीड आती है 40 और यहाँ पर एरर आपके 10-15 से कम होते हैं तो आप CRPF HCM में फाइनली सेलेक्ट हो जाएंगे दोस्तों। इसी प्रकार से दोस्तों आपका CRPF HCM में फुली इसी प्रकार से क्या होता है, टाइपिंग होता है। तो I hope आप लोग को समझ में आ गया होगा दोस्तों। जैसे यहाँ पर 10 गुना पेनाल्टी लग गई ना दोस्तों, मेरे 20 वर्ड में क्या हो गए, माइनस हो गए। तो इसी प्रकार आप जैसे 350 वर्ड लिखते हैं तो 17 गलती माफ रहेगी, लेकिन उससे गलती एक गलती की तो सीधे 10 का मल्टीप्लाई हो जाएगा, है ना। सो इसीलिए बोलते हैं दोस्तों कि जो CRPF HCM की जो होती टाइपिंग होती है सबसे हार्ड मानी जाती है। आपको समझ में आ गया होगा दोस्तों। अगर आप बिगिनर हो ना तो आप इसमें टाइपिंग ना करिएगा, मैं तो अभी सजेस्ट करूंगा, क्योंकि इससे आपको डिमोटिवेट होगा और आप टाइपिंग नहीं करेंगे। आप पहले एम एस वर्ड में ही करो प्रैक्टिस पैराग्राफ निकलवा के। लेकिन अगर आपकी टाइपिंग आ रही है 35 प्लस, तो अगर आप एक्यूरेसी चेक करना चाहते हो तो दिन भर में सिर्फ एक बार ही टाइपिंग करें दोस्तों, लगातार इसमें नहीं करना है, क्योंकि लगातार करोगे तो आपकी गलतियां होंगी तो आप फिर टाइपिंग नहीं कर पाओगे, क्योंकि फिर उससे क्या होगा कि आप डिमोटिवेट होगे। अगर आप पहली बार इसमें टाइपिंग करोगे तो आपको बहुत तगड़ा झटका लगेगा दोस्तों, है ना, क्योंकि मैंने जब पहली बार किया था तो मेरे को भी झटका लगा था बहुत तगड़ा। तो आपको घबराना नहीं है, लगातार करते जाइएगा, आपको देखने को मिलेगा कि आपको इम्प्रूवमेंट ज़रूर होने को मिलेगा। और बाकी मैं पैराग्राफ आपको क्या करूँगा कि आपको पीडीएफ दे दूंगा। सो I hope आप लोग को समझ में आ गया होगा क्या कैसे करना है।
सो, दोस्तों I hope आप लोगों को जो मैंने इन्फॉर्मेशन दी है आप लोग को समझ में आ गई हो। कोई भी डाउट्स हो दोस्तों ना, आप हमें जरूर कमेंट करें और मेरी Instagram ID नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, आप वहां से मेरे मेरे को मैसेज कर सकते हो। बाकी मैं आपको टेलीग्राम पर ये पूरे आपको जो टाइपिंग बाबा के मटेरियल है ना, पूरे मैं आप लोग को टेलीग्राम पर अपलोड कर दूंगा, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। बाकी अगर आप निकलवा सकते हैं दोस्तों प्रिंट तो वो भी अच्छा है, आप प्रिंट भी निकलवा सकते हो। बाकी अगर किसी भी दोस्त को चाहिए ना तो आप टेलीग्राम से जरूर जुड़ जाए, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, वहां जुड़ना ना भूलें। आपको मैं टेलीग्राम के मैं दे दूंगा जो भी टाइपिंग बाबा के आपको, जैसे कि मैंने ये पूरे निकलवाए थे दोस्तों, आपको दिख रहा होगा यहाँ पर, जैसे कि मैंने यहाँ स्क्रीन पर डाल दी, जैसे ये आपको दिख रहा होगा है ना, तो ऐसे ही आपको मिला रहेगा। जैसे ये होगा the wait and other stories, ये पूरे टाइपिंग बाबा के ही क्या है दोस्तों मटेरियल है, तो आप इनके माध्यम से आप टाइपिंग अपनी इंप्रूव कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं एक बात और बताना चाहूंगा आप लोग को कि दोस्तों अगर आप बिगिनर हो तो दोस्तों इस पर अभी ट्राई ना करें। इससे क्या होगा कि दोस्तों कि आपको टाइपिंग में गलतियां होंगी तो आप क्या होंगे, डिमोटिवेट होंगे। दोस्तों सबसे पहले आप कोई भी जितने भी आपके पास मैटर हो उससे एम एस वर्ड में टाइपिंग करें। जब आपकी स्पीड 30 प्लस हो जाए ना तब इसमें आप ट्राई करिएगा। और दोस्तों सिर्फ दिन में आपको अगर आप टाइपिंग कर रहे हैं तो सिर्फ दिन में अगर आपकी अच्छी स्पीड है तो दो बार टेस्ट दे सकते हैं, अगर आपकी स्पीड नहीं है तो सिर्फ एक ही बार दोस्तों टेस्ट कर दें। आपको इससे क्या होगा कि आपको नॉलेज होगा कि मेरी गलती कहाँ हो रही है और मेरे को इम्प्रूवमेंट कहाँ करना है, है ना दोस्तों। तो आपको ज्यादा टेस्ट नहीं देना है, दिन भर में एक ही बार करना है। जब आपका टेस्ट नियरली आ जाएगा तो फिर मैं आपको फिर बताऊंगा कि आपको फिर क्या करना है ताकि आपकी एक्यूरेसी और इम्प्रूव हो जाए। सो I hope आप लोग को ये वीडियो बहुत ही इंफॉर्मेटिव लगी हो, तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना, दोस्तों के साथ जरूर शेयर करना, कमेंट बताना आपकी कोई भी डाउट्स हो, और एक प्यारा सा कमेंट करके जरूर जाना। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर।